तुम्हारे साथ कुछ अजीब घटना घटने वाली है। शांति बनाए रखिए। नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपकी अपने YouTube channel में। अगर इसे नजरअंदाज कर दिया तो उम्र भर पछताते रहोगे। जी हां दोस्तों, जानकारी के लिए आपको बता दें कि बालाजी महाराज की कृपा से जो आपको मौका मिला है, अगर इसका लाभ आप उठा लेते हैं तो आपको शुभ फल की प्राप्ति अवश्य से होगी और आपका जीवन भी पूरी तरह से बदल जाएगा। मजाक मत समझना, बहुत लोग इसे मजाक समझने की गलती कर देते हैं। आप ऐसा मत करना। दुश्मन से ज्यादा खतरनाक वह है जो दोस्त बनकर धोखा देते हैं। किसी को धोखा देकर यह मत सोचो कि वह कितना बेवकूफ है, यह सोचो कि उसे तुम पर कितना भरोसा था। कभी किसी की भावनाओं के साथ मत खेलो, हो सकता है आप यह खेल जीत जाए, पर यह पक्का है कि उस इंसान से आप हमेशा के लिए हार जाओगे। यदि कोई आपको नजरअंदाज कर रहे हैं तो करने दो, देखकर अनदेखा कर रहे हैं तो करने दो। बस याद रखना, वक्त सबका आता है। समस्याएं हमारे जीवन में, में बिना किसी वजह के नहीं आती। उनका आना इशारा है कि हमें अपने जीवन में कुछ बदलना है। सकारात्मक सोच के साथ जीवन में आगे बढ़े दोस्तों। इन दिनों आपके जीवन में एक बड़ा विचित्र घटना होने जा रहा है, जिसे देखकर दोस्तों आप इन दिनों आश्चर्यचकित हो जाएंगे। जीवन काल में दोस्तों आपकी कोई ऐसी निजी जो आपको रोके हुए हैं और आपकी तरक्की के राह में बाधा बन रही है। अगर आप खुद को गंभीर मुसीबतों से बचाना चाहते हैं तो इन मुद्दों को सुलझा ले। अपने रिश्तों की महत्ता समझने की कोशिश करें। अपने प्रयासों को रिश्तों की अहमियत देखकर ही निर्धारित करें। दोस्तों, आप अपने जीवन से पुराने और बेकार चीजों को हटा दीजिए, क्योंकि दोस्तों अब जीवन काल से पुराने और बेकार चीजों को हटाने का समय आ गया है। आप किसी पिछली स्थिति से महज किसी एहसान की भावना या मजबूरी के चलते चिपके हुए हैं, जो अब आपको कतई पसंद नहीं। आपको इनमें से बाहर आ पाना मुश्किल लग रहा था, लेकिन आज आप इस स्थिति से बाहर आने लायक मानसिक शक्ति जुटा पाएंगे। आपको अपने इस काम में किसी घटना से भी मदद मिलेगी। साथ ही दोस्तों, थोड़ी सी मेहनत और धीरज के साथ आपका दिन आज बहुत सफल सद हो सकता है। लेकिन सबसे बड़ी चुनौती धीरज बनाए रखना ही है। आपको समय बहुत ही धीमी गति से सरकता हुआ महसूस होगा और आपको लगेगा कि जिस गति से आप चाहते हैं उस गति से अब कुछ भी नहीं हो रहा है। लेकिन अगर आप जल्दी करने की कोशिश करेंगे तो सारा आपका काम उल्टा पुल्टा हो जाएगा। साथ ही अपनी ऊर्जा को नियंत्रण में रखने के लिए दिन की शुरुआत किसी राहत देने वाली एक्सरसाइज से जरूर करें। दोस्तों, आप सभी को बता दें कि किसी भी रूप में आपके घर में ही देवी ये शक्ति है और आपके सामने है, आपकी आंखों के सामने है। इसलिए दोस्तों इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। बता दें, क्योंकि 3 बार आपको मौत के मुंह से बचाया है, लेकिन आपको खबर भी नहीं है। दोस्तों, आपको बता दें, आपकी मौत होते होते रुक गई है। आपके साथ में कोई बड़ी अनहोनी, कोई घटना, कुछ ऐसी चीज हुई है जिससे आपकी मौत होने वाली थी। दोस्तों, इसको आपको बता दें कि इससे ही आपको पूरी तरह से बचाने के लिए शक्तियां यानी कि दिव्या शक्ति होगी जो आपकी रक्षा की है। दोस्तों, आज का ज्योतिष कार्यक्रम आप लोगों के लिए बहुत खास रहने वाला है। दोस्तों, आपके ग्रह और नक्षत्र का निर्माण हुआ है।
आपके ब्रह्मांड की एक एक स्थिति को देखते हुए निर्माण किया गया है। तो दोस्तों, आपको बता दें, यह दिव्या शक्ति कौन है और कब आपके जीवन में बदलाव आएंगे, कैसे आप लोगों को बड़े बदलाव मिलेंगे, आज हम इस वीडियो में बताएंगे। कुछ खास सावधानी अभी हम आपको देने वाले हैं और दोस्तों इसके साथ ही कुछ खास उपाय भी बताने वाले हैं, जिन उपाय को करने से आपको धन धान्य की लाभ होगा, प्रताप होगी। दोस्तों समय रहते जान लीजिए, वरना जीवन आपका खिलाफ हो सकता है, वह भाग्य आपका साथ नहीं देगा। दोस्तों आज का कार्यक्रम बहुत खास है, महत्वपूर्ण है, इसलिए आपके जीवन कल में जो यह बड़े घटनाएं होने वाली है, इसके बड़े में आप शुरू से लेकर अंत तक देखें। आज आप लोगों की जानकारी हम विशेष रूप से देने वाले हैं। दोस्तों हम आप लोगों को आगे बढ़ाने से पहले छोटा सा विचार देना चाहते हैं, तो इसे जरा ध्यान से सुनिएगा और थोड़ा मां लगाकर सुनिएगा। दोस्तों यह सुविचार आपके जीवन कल के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण रहने वाला है और इसके साथ आप भी काफी भाग्यशाली रहने वाले हैं, इसलिए इसको आप थोड़ा गौर से सुनिएगा। दोस्तों यह सुविचार आप लोगों के लिए बहुत कारगर रहने वाले हैं। आने वाले समय में यह आपके लिए बहुत लाभकारी रहेगा, तो जरा ध्यान से सुन। याद रखिए, जिंदगी में जो कुछ भी होता है, जिंदगी में जो भी कुछ होता है, वे अच्छे के लिए ही होता है। बड़ा वक्त इसलिए आता है ताकि हम अच्छे वक्त की कीमत समझ सके, अच्छे वक्त का महत्व समझ सके। अच्छे वक्त का सभी को दोस्तों बता दें, महत्वता को समझना की आवश्यकता है, जो इसीलिए बादल जाते हैं ताकि हम उनकी असलियत को समझ सके। याद रखिए, दोस्ती, रिश्तेदार, पड़ोस यदि आपके साथ में अच्छे व्यवहार से चल रही है और उसकी नित्य अचानक से बादल जाए तो समझ लीजिए कि वह आपके लिए अच्छा रहने करने वाला है। अगर बादल जाते हैं तो दोस्तों बता दें, आपका जीवन धन्य है, ताकि आप ऐसे लोगों की असलियत और चेहरे पहचान सके कि वह क्या थे और हम उन्हें क्या समझ रहे थे। जी हां दोस्तों, यह अगर विचार आपको अच्छा लगा हो, वीडियो की सभी जानकारियां आपको बहुत ही अच्छे से समझाएंगे और सभी ज्योतिष कार्यक्रम को आज हम आपको विस्तार से बताने वाले हैं। इसलिए दोस्तों आज की जानकारी को आप शुरू से लेकर अंत तक देखने की कृपा करें, क्योंकि रूठे हुए को मानना जिंदगी है, किसी को दिल से हंसना भी जिंदगी है। सब जीत कर खुश होना बड़ी बात नहीं, पर आंसुओं में भी संतोष ढूंढ लेना जिंदगी होती है। इसलिए दोस्तों आज का दिन आपके जीवन कल पर एक ऐसे अद्भुत चमत्कार दिव्या आने वाली है, जिसके कारण आप धन और धन दौलत से भी ए सकते हैं। दोस्तों बता दें कि यह शक्ति आपके घर में है और आपको समझ में नहीं आ रहा है कि वह शक्तियां किस रूप में है, किस प्रकार से आपके समक्ष। तो दोस्तों आप सभी को भी बताना चाहेंगे है कि दिव्या शक्ति, दिव्या ऊर्जा दोस्तों आपके प्राणों की रक्षा कर रही है। दोस्तों इसके साथ ही साथ आप सभी को बता दें, आपके साथ कई प्रकार की परेशानियां शक्ति हैं। आप सभी से निवेदन है कि एक लाइक अवश्य करेगा। चैनल पर पहले बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके इसके साथ ही जो पर।
सिलेक्ट कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो आप सभी को समय समय पर प्राप्त हो सके। दोस्तों, ताकि यह सबसे पहले आपको प्राप्त हो सके और उसका पूरा लाभ आप अपने जीवन में उठा सकें। तो यदि दोस्तों आपको बता दें कि आप ईश्वर को याद कर रहे हैं तो करते जाइए, लेकिन गाड़ी का पहिया निकालना के लिए जोर भी लगाते जाइए। तो दोस्तों इस बार आपकी बाजू में इतना बाल भर देंगे कि दोस्तों गाड़ी का पहिया स्वयं भर जाएगा। इसलिए आप लोगों को कार्यरत होने की आवश्यकता है। और दोस्तों बता दें कि ईश्वर को केवल याद करने से गाड़ी का पहिया नहीं निकलता है, बल्कि मेहनत करने से ही आपका कार्य होगा। तो दोस्तों आशा करती कि यह बात आपको अच्छी लगी। दूसरी खुशखबरी दोस्तों जो आपके जीवन में है वह यह है कि आपके बुरे समय अब खत्म होने वाला है। जी हां दोस्तों, इसके बड़े में भी हम आपको आगे बताएंगे। दोस्तों इसमें आपको बड़ा लाभ मिलेगा जो आपको सफल बनाने में आपकी सहायता करेगा। दोस्तों आपको यह भी चीज बता डन प्रेम जीवन में बड़ी सफलता मिल सकती है, लेकिन जरूर से ज्यादा किसी पर विश्वास ना करें। कहते हैं ना कि अतिविश्वास करना इंसान को ज्यादा मुसीबत में डाल देती है। जी हां दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना है। इसके साथ ही साथ दोस्तों आपको मैं यह भी बताना चाहूंगी कि बिजनेस करने वाले लोगों के लिए यह समय बहुत ही शीघ्र अच्छा रहने वाला है और आपको दोस्तों आपके बिजनेस में भी कई सारे बड़े लाभ होते हुए नजर आएंगे। और दोस्तों कई सारी बड़ी डील आपके हाथों में आने वाली है जो आपको भविष्य में कई सारे लाभ दिलवाने वाली है। इस दौरान दोस्तों आपको नए लोगों के साथ में संपर्क बनने वाला है। नए व्यक्तियों से आपकी मृत्युता हो सकती है जो आपके भविष्य के लिए लाभकारी साबित होंगे। सेहत के मामले में भी यदि आपके सेहत में दोस्तों कोई समस्या आ रही थी तो दोस्तों उसमें आपको थोड़ा सा सुधार करना पड़ेगा। आय में वृद्धि होगी जो आपके लिए लाभकारी उपस्थितियां लेकर आएगा। दोस्तों नौकरी करने वाले जातकों को भी प्रमोशन की बड़ी खुशखबरी हाथ लग सकती है। जी हां दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना है। इसलिए इस समय दोस्तों आपको अपने महत्वपूर्ण पदोन्नति होने की संभावना है। इस दौरान करण में दोस्तों आपको उन्नति मिलने की संभावनाएं दिखाई दे रही हैं। इसके साथ ही साथ इस समय दोस्तों आप खुद तरक्की लाने वाले हैं। आपको लेकिन अपने कार्य को बिल्कुल भी लापरवाही से नहीं करने हैं। दोस्तों जी भी कार्य को आप करें। संगीत बिजनेस करने वाले लोगों के लिए दिन भी काफी सारे लाभ आपका इंतजार कर रहे हैं। दोस्तों इसके साथ ही कुछ व्यक्तियों के लिए धन लाभ के प्रबल योग भी आपका इंतजार कर रहे हैं। आपको दोस्तों बता दें पैसे मिलने वाले हैं। यदि आपके जीवन में धन की कमी थी, पैसों की सख्त जरूर थी, तो आपको इस समय पर कहानी ना कहानी से कोई ना कोई बड़ा लाभ मिल सकता है। और दोस्तों जिन लोगों का पैसा कहानी किसी के पास में यदि अटका हुआ था और आपको वापस नहीं मिल रहा था, तो ऐसे में दोस्तों वह पैसा भी आपका वापस मिलने की बड़ी खुशखबरी आपको मिलने वाली है। दोस्तों थोड़ा सा मुस्कुराइए और ईश्वर का धन्यवाद कीजिए, क्योंकि जो बात हम आपको अब बता रहे हैं वह अपने शायद सूची भी नहीं होगी। देखिए, हर चीज के लिए ईश्वर के आगे रन की जरूरत नहीं है, क्योंकि वह तो परम ज्ञानी है। वह सब जानते हैं कि उनके बालक को, उनके बच्चों को कितनी किस चीज की आवश्यकता पद शक्ति करती है। इसलिए आप जी परेशानी के बड़े में किसी से नहीं बता कर रहे थे, किसी से बात नहीं कर कर रहे थे दोस्तों, वह सारी बातें अब ईश्वर आपकी।
जान चुकी है। इसलिए आप लोगों को इस चीज से बिल्कुल निश्चित हो जाना है कि अब आपका आगे क्या होगा, भविष्य में क्या चिंता है। लेकिन हां, इतना जरूर है कि सब कुछ आपको ईश्वर पर ही नहीं छोड़ना है, आपको कर्म करना है, क्योंकि भगवान स्वयं कहते हैं, श्री हरि विष्णु स्वयं कहते हैं कि कर्म करो, फल के चिंता मत करो। जी हां दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना है। आपने दोस्तों इसके साथ ही एक सावधानी बता दें, जो लोग आपके जीवन कल में आपके पहचान वाले हैं उनसे जरा दूर रहिए। जो लोग आपसे गलत बटन में फास्ट हैं तो ऐसे व्यक्ति की आप पहचान करिए भी दोस्तों, इन लोगों से आप अपना अभी संबंध तोड़ दीजिए, नहीं तो दोस्तों इसे बात करना आपको बड़ा मुश्किल में डाल सकता है। बिल्कुल सही सुना, दिन प्रतिदिन लोगों, क्योंकि यदि आप अपने जीवन में इन लोगों को रहने देंगे तो ये दिन प्रतिदिन ये आपकी मुसीबतें बड़ी करते जाएंगे और दोस्तों आपको इसके बड़े में भग तक भी नहीं ग पाएगी। इसलिए जरा इस चीज में सावधान रहे। करियर के लिए मैं समय आपका अच्छा रहेगा। स्टॉक मार्केट से जुड़े हुए लोगों के लिए इस समय मुनाफा काम सकते हैं। मीडिया मार्केटिंग संबंधी से लोगों को भी नहीं उपलब्धियां मिलेगी। इस समय दोस्तों व्यवसाय वर्तमान के अलावा भी अन्य क्षेत्र में लाभ मिल सकता है। दोस्तों दिलचस्प लेना आप लोगों को थोड़ा सा शुरू कर देना चाहिए। इस समय दोस्तों आपको मैं बताना चाहूंगा, करियर के लिए जो समय रहने वाला है तो व्यापार में आप लोगों को समस्या, जिन लोगों को कार्य करने की योजना बना रहे हैं इस पर दोस्तों कार्य करने का उचित समय शेयर मार्केट से जुड़े जो भी लोग हैं उनको थोड़ा से सावधान रहने की आवश्यकता है। तो दोस्तों आशा करता हूं कि आपको आज की जानकारी बहुत पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अंत जुड़े रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।